So, hey guys, what is up? So, आज हम बात करने वाले हैं Sigma 16mm F1.4 DCDN And ये है मेरे Canon M50 के लिए मतलब की EFM Mount के लिए So, एर रिसेंटी लाँच किया है Sigma ने और Canon की जान बचा ली विकज देखो इस camera के लिए lenses नहीं थे मैं 1455 प्लस अपना ये Canon का 50mm यूज कर रहा था जो की बहुत ही popular है लेकिन यार ये enough नहीं था क्योंकि ये crop sensor है और इसके साथ जब मैं इसे use करता हूँ तो ये हो जाता है 80 या फिर 85mm का तो यार कुछ फाइदा नहीं था क्योंकि मुझे almost बहुत दूर रखना पड़ता था और recently अभी मैं इसको कुछ 2 हफतों से use कर रहा हूँ तो ये lens बहुत ही amazing है यार तो देखो मैंने सोचा क्यों ना इसका एक छोटा सा hands-on बनाया जाए और तुम लोगो first impression दिखाया जाए कि कितना फरक पड़ता है इससे वीडियो में तो ये जो वीडियो आप अभी देख रहे हो ये बन रही है 1545 से और अभी हम इसको अनबॉक्स करके देखते हैं पहले इसके अंदर हमें क्या-क्या मिलता है और इसको हम लगा के देखेंगे कि किस तरीके से ये हमें results देता है इसको अनबॉक्स करते हैं ये हमारा बॉक्स और देखने में देख लो बहुत clean and sleek है मैं इसको open कर चुका हूं जैसे मैं बतारों में इसको दो हफतों से use कर रहा हूं इसको open करते ही एक ये आजाता है इसके अंदर बॉक्स टाइप और यहां पर हमें कुछ documentation मिल जाते हैं यार एक चीज में तुम लोग को बता दूँ कि यह lens अभी तक इंडिया में आइक से मैं नहीं लिया है इसके कोई YouTube पर review या कुछ भी नहीं है यह first unboxing हो सकती है इसकी तो यहां पर कुछ documentation है इसको हम side में रखते हैं साथ में फिर अब कुछ भी नहीं मिलता है सबकुछ इसके अंदर है यहां पर कुछ भी नहीं लिखा है जैसे तुम लोग देख सकते हो box बिलकुल खाली है इसको side में रखते हैं और इसकी बात करते हैं तो इसको हम open करेंगे तो यहार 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 पर हमें मिल जाता है एक lens hood और साथ ही साथ तक हम साइड में रखें तो हमारा यह है sigma का 16mm f1.4 dcdn और यह है Canon के EFM mount के लिए तो यह सबसे best lens अभी तक मुझे लगता है विकरज यह vloggers की और यह हमारे सिम्मेटोग्रफर्स की जान है तो यह देखो इस lens के बारे में बात करेंगे जो यह हमारा lens तुम लोग देख लोग बिल्कुल मस्त एक नंबर लग रहा है यार ओके सो यार इस lens के बारे में अगर मैं बात करो एक छोटा सा तो मैं अपने रूम में बिल्कुल यूज नहीं कर पाता था मतलब अपने 50 mm को जो कि यह है और इसके साथ जब मैं इसको शूट करता हूं तो मुझे बस इतना इसी फोकल लेंस पर यूज करना पड़ता है अभी चितने लेंस जो यह डिस्टेंस सेम डिस्टेंस पर मुझे इसको रखना पड़ता है और बहुत ही अच्छी कॉल्टी आती है तो यार देखो यह लेंस अभी तक का सबसे बेस्ट है फिर क्योंकि है यार ऐसा और ऑपन करके सका दिखाऊं यह तो यह तो मैं ऐसा कुछ देख सकते हो बिल्कुल क्लीन एंड यह 1.4 है तो मुझे वह एक इनिशिल रिव्यू दे देता हूं कि कैसा है यह लेंस तो अभी मैं इसको निकालता हूं अपने 15-45 mm को जो की f3.5 और यहां समशिफ्ट करेंगे इस पर तो क्यों ना देखते हैं कैसा है यह तो यार अब जो तुम यह वीडियो देख रहे हो यह है मेरे सिगमा 16 mm f1 1.4 dcdn efa mount के लिए तो अभी तक मैं इससे शूट कर रहा था तुम देख सकते हो और इससे यह सब बोके जो तुम है दिख रहा है यह नहीं आ रहा था बिल्कुल भी जैसे कि तुम लोगो पता है तो यह लेंस बहुत बेसिक है और जो यह लेंस अभी तुम लोग देख र दिया है और बात यह यह यार के इन दोनों में बहुत डिफरेंस है क्योंकि यह जो लेंस है यह है अराउंड 35,000 का और यह है जस्ट 7-8,000 का तो तुम लोग को पता लग दिया होगा कौन सा वाला अच्छा है तुम लोग इसको देख सकते हो इसकी क्वाल्टी लाइक कितना प्यारा बोके आ रहा है और कितनी शार्प वीडियो यह दे रहा है अगर बिल्ड क्वाल्टी की बात करूं इस लेंस की इसके कंपरेटिव में तो यह बहुत अच्छा है इसका जो फोकस रिंग है यह बहुत बड़ा है तो बहुत इसी हो जाता है कि बिल्कुल स्मूद इस प्रक्राइब करती। κάνर दो तो एक बारा से देखनां कि भूछ अच्छी बाते बता देता हूं और क्छ छोटने इमुटे अच्छी बता देता हूं तो यार अब हम इस लैंग वापिस लगाने वाले है इसमें तो एक बर दोबारा से देख लो कितना प्यारा वोके त्यों में उतना तगड़ा बोके नहीं होगा तो यार इस लेंस की कुछ अच्छी वाते बता दूं तो तुम लोग लो लाइट में बिल्कुल एक्स्ट्रीम लेवल पे अच्छे से फ्टाग्राफी और विडियोग्राफी कर सकते हो तो यह इसका बद सबसे प्लस पॉइंट है जैस करना है because situation बहुत अलग-अलग होती है और तुम लोगों के लिए हाँ एक चीज़ बहुत जरूरी है कि इस लेंस के साथ एंडी फिल्टर लेना बहुत जरूरी है अदर्वाइस तुम लोग की फुटिज बहुत ही एक्सपोज होगी और तुम लोग यूज नहीं कर पाऊग पर तुम लोगों भी एक सब्सक्राइब बटन दवाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है और हाँ यार साथ ही साथ मुझे इंस्टराम पर फॉलो करो अगर तुम लोगों ने मुझे अभी तक फॉलो नहीं किया है क्योंकि मैं केमरे से रिलेटेड हैं ये सब आएगा और मैं इसको थोड़ा सा और टेस्ट कर लूँ उसके बाद इसका पक्का एक रिव्यू आएगा तो यार बस इस वीडियो में इतना ही आए होप यू दिद लाइक दिस वीडियो और अगर पसंद आई हो तो फिर से तो नहीं कहूंगा लेकिन बस यार सो आइल सी य